दोस्तों मैं मुहम्मत फराज मलेक आज हम हराम और हलाल की बात करेंगे क्योंकि कुछ लोगों को हराम और हलाल में भी हिंदु मुसल्मान दिखाई देता है इंटरनेट फिरी है मुबाइल जेम में है तो इंसान अपने काबलियत दिखाते हुए हर मामले पर उंगली गुसरे करेंगे कोशिश करता है और फिर वीडियो कर देता है ध्यान से देखिये का आखिर तक और शैर भी करिए एक महाशे का वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हो रहा है ट्रेन में एक महाशे सफर कर रहे हैं ट्रेन के स्टाप में जो चाए देने आया था उसको रोक कर कहते हैं कि आप ये हमें हलाल साटिफाइड चीजे खिला रहे हैं साबन का महीना चल ला है हम अपने घर जाकर पूजा करेंगे और आप हमें हलाल साटिफाइड चीजे खिला रहे हैं चाय पिला रहे हैं रेलबे का करमचारी जो चाय लेकर आया था वो समझाने के कोशिश करता है कि भाई दुनिया में किसी भी कोने में चले जाओगे चाय तो शाकहारी ही होती है चाय मासहारी कब से होने लगी वो समझाने के कोशिश करता है लेकिन महारशे अपनी काबले हुआ है तो यह हलाल है और हलाल जो है वो सावन के महीने में हमारे पूजा को खराब कर देगी हमारी धारे में आस्था को ठेस पचाने वाली बात है यह बहुत सारी बाते करते हैं लेकिन ट्रेन का करमचारी उन महाशे को यह कहते हैं विवापत चला जाता है कि दुनिया के हर काम में पंगा करने की कोशिश करते हैं और हिंदु-मुस्लिम करने की कोशिश करते हैं दोस्तों हमारे देश के अंदर F-S-S-A-I जितने भी खाद पदार्द होते हैं वो F-S-S-A-I certified होते हैं आपने हर खाद पदार पर पैकेट पर लिखा हुआ देखा होगा F-S-S-A-I इसके अलाबा कुछ चीज़े हमारे देश के अंदर ऐसी भी हैं जिन चीज़ों पर हलाल certified लिखा हुआ होता है 100% हलाल certified आपके हाथ में भी ऐसी बहुत सारी चीज़े आई होंगी आप दिन में बहुत सारी ऐसी चीज़े खर लिखता है बलके हमारे देश के बहुत सारे नौन मुसलिम भाई बहन भी खरीदते हैं F-S-S-A-I का certificate जो है वो सरकार की तरफ से दिया गया है वहीं जो हलाल certificate है वो हमारे देश के अंदर कुछ कंपनिया है हलाल इंडिया प्राइबिट लिमिटेड हलाल certification services इंडिया जम्यत उल्माय हिंद हलाल ट्रस्ट ये कुछ कंपनिया है इनकी तरफ से हलाल certificate कंपनियों को दिया जाता है अब कंपनिया हलाल certificate लेती क्यों है और हलाल certificate लेने के बाद वो जो 100% हलाल certified चीज़े बनाती है उसके अंदर किन चीज़ों को डालती है किन चीज़ों को नहीं डा product जाता है उन products पर halal certified लिखा हुआ होता है हला कि हमारे देश के अंदर भी बहुत सारी चीज़े halal certified भिकती है हलal certified जिन चीजों पर लिखा हुआ होता है उस चीज के अंदर वो कोई भी चीज नहीं पड़ी होगी जो चीज इसलाम में हराम है खाद पदार्तों के साथ साथ बहुत सारे कॉस्मेटिक प्रोडक्ट्स भी हैं जो हलाल सर्टिफाइड होते हैं पहले हम खाने वारी चीजों की बात कर लेते हैं फॉर एक्जामपल इसलाम में जटके का मास्क खाना हराम है अगर कोई कमपनी कोई ऐसा प्रोडक्ट बना रही है जिसमें मास्क का इस्तिमाल किया जा रहा है तो कमपनी अगर उस प्रोडक्ट को मुसलिम देशों में बेचना चाती है या मुसलमानों को बेचना चाती है तो उस पर हलाल सार्टिफाइड लिखा होगा और हलाल सार्टिफिकेट लिखने का मतलब यह है कि उस प्रोडक्ट के अंदर जो मास पड़ा है वो पूरी तरह से हलाल जानवर का है खाने की कोई भी चीज कमपनी की तरफ से बनाई गई है और उस पर हलाल सार्टिफिकेशन की महर लगी है तो आप ऐसे समझ सकते हैं कि इस प्रोडक्ट के अंदर कोई भी ऐसी हराम चीज मौझूद नहीं है जो इसलाम में हराम है जैसे शराब की बात कर लेते हैं पर्फियूम होता है उसके अंदर ऐलकोहल का इस्तेमाल किया जाता है लेकिन अगर आप हलाल सार्टिफाइड पर्फियूम खरी देंगे तो उसके अंदर ऐलकोहल का इस्तेमाल नहीं किया गया होगा ऐसे अगर मेक अप के सामान की बात कर लें लिपिस्टीक पर्फियूम और बहुत सारी ऐसी चीज़ें है जिसमें सुर की चर्वी को डाला जाता है बहुत सारे क्रीम है जिसमें जानबर की चर्वी को मिलाया जाता है तो काफे सारे कंपनिया हलाल सार्टिफिकेड लेकर इस तरह की चीज़ें बनाती हैं और मुस्लिम देशों में भेशती हैं और उन products के अंदर किसी तरह की जानबर की चर्वी या alcohol जैसी चीजों का इस्तिमाल नहीं किया गया होता है सीधे दोर पर अगर समझाओं तो जो चीजे हलाल certified होती है उसके अंदर ना तो शराप का इस्तिमाल किया गया होगा नहीं किसी तरह के खून का इस्तिमाल किया होगा नहीं किसी जानबर की चर्वी का इस्तिमाल किया होगा अगर आम बाशा में कहूं तो pure शुद्ध शाकाहारी ये product होते हैं जिन पर हलाल certification लिखा हुआ होता है लेकिन कुछ लोगों के सामने जब हराम और हलाल की बात की जाती है तो उनको सीरे तोर पर हिंदू और मुसल्मान दिखता है हराम और हलाल को वो लोग मुसल्मान से जोड़ देते हैं जबकि हराम जो है वो अरबी का शब्द है हलाल जो है वो अरबी का शब्द है हराम का मतलब होता है इलीगल अवैध नाजाइज हलाल का मतलब होता है वैध लीगल जाइज हलाल को हिंदी में कहेंगे तो वैध हो जाएगा इंग्लिश में कहेंगे तो लीगल हो जाएगा अरबी में कहेंगे तो हलाल हो जाएगा मीनिंग सबका एक ही होता है लेकिन हराम और हलाल को देखते वे कुछ लोग हिंदु-मसल्मान करना शुरू कर देते हैं अब जो चाय वाला वीडियो सोचल मीडिया पर वाइरल हुआ महाशे कह रहे हैं कि सावन का महीना चला है और आप हमें ये हलाल सर्डिफाइट चीज़े खिला रहे हो शायद उनके दिमाग में ये चीज़ आई होगी कि हलाल इस पर लिखा है तो इसमें कोई ना कोई मास का टुकड़ा मिला हुआ है अमा मिया चाय कब से मासा हारी हो गई भाई हलाल साडिफाइट का मतलब यह है कि इस चाय के अंदर कोई भी ऐसी गलत चीज नहीं मिली है जिस चीज का इस्तिमाल इसलाम में हराम बताया गया है अब सावन का महीना चला है हमारे हिंदू भाई मास से दूर रहते हैं क्योंकि हलाल साडिफाइट चीजों में कोई भी हराम चीज नहीं डाली जाती है ना मास का इस्तिमाल किया जाता है ना चर्बी का इस्तिमाल ना अल्कोहल का इस्तिमाल और सावन के महीने में हमारे बहुत सारे हिंदो बाई इन सारी चीजों से बहुत दूर रहते हैं उम्मीद करता हूं कि ऐसो लोगों को हलाल और हराम की समझ अच्छे से आ गई होगी फिलाल इस रिपोर्ट में इतना ही मिलते हैं को ने वीडियो के साथ तब तक के लिए अपना खैल लगए